आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bajaj की pulsar 150 के बारे में, जो कि भाई इस गाड़ी में बहुत सारे नए changes होने वाले हैं। और bajaj की भाई जो pulsar 150 है, इसको लेकर मेरे पास इंस्टाग्राम पे बहुत सारे डीएम्स आ रहे थे। खैर भाई इंस्टा को मारो गोली, सीधे आते हैं मुद्दे पे bajaj की pulsar 150 पे। तो भाई ब्रांड जो है इस गाड़ी में बहुत सारे नए changes करने वाला है, जो कि ये गाड़ी जो है अब आपको और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ही ज़्यादा हैवी फील होने वाली है। bajaj गाड़ी को बिल्कुल ही चेंज करेगा भाई, इसका जो इंजन है, जो टायर है, सब कुछ चेंज होने वाला है। आज आपको हम इस वीडियो में सब बताने वाले हैं कि आपको भाई गाड़ी में क्या-क्या changes मिलने वाले हैं, प्राइस क्या होगा, गाड़ी कब तक आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं pulsar 150 RR के बारे में। तो भाई इसमें आपको जो है अभी मिल जाता है सेमी कंसोल, जो कि आपको एनालॉग प्लस डिजिटल के भाई आपको साथ मिल जाता है कॉम्बिनेशन के साथ। तो वो जो है आपको मिलने वाला है फुली डिजिटल, जो आएगा इसका न्यू वेरिएंट। और भाई उसमें आपको मिल जाएंगे बहुत ही अच्छे फीचर, जैसे कि भाई इसमें आपको मिल जाएगा स्मार्टफोन कनेक्टिविटी, जो कि bajaj अभी ये फीचर अपनी किसी भी गाड़ी में नहीं देता है, तो ये फीचर अब आपको मिल जाएगा। और भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा फुल्ली एलईडी का हेडलैम्प, जो कि आपको मिलने वाला है प्रोजेक्टर के साथ, जो कि भाई मुझे ऐसा लग रहा है। गाड़ी के भाई जो होंगे टेल लैंप, वो आपको मिल जाएंगे एलईडी के, जो कि भाई आपको हमेशा से भाई pulsar में एलईडी के टेल लैंप मिल जाते हैं। और इसका भाई जो होगा इंडिकेटर भाई, वो भी आपको डेफिनेटली भाई आपको अब तो एलईडी का ही कंपनी प्रोवाइड कराने वाली है। गाड़ी का भाई जो होगा टैंक, वो बिल्कुल ही डिफरेंट हो जाएगा अभी के मुकाबले। गाड़ी की भाई जो पूरी फेयरिंग है वो भी बिल्कुल ही चेंज होके आने वाली है। गाड़ी में आपको भाई फ्रंट में मिल जाएगा टेलीस्कोपिक का फॉर्क, क्योंकि भाई ये गाड़ी 150 सीसी की है। और पीछे आपको मिल जाएगा मोनोशॉक एब्जॉर्बर, जो कि अभी आपको भाई 150 में नहीं मिलता है, लेकिन आपको आने वाली 150 में आपको मिल जाएगा मोनोशॉक एब्जॉर्बर। इसकी भाई जो सीट है वो आपको मिल जाएगी स्प्लिट में। और भाई गाड़ी के जो हैंडल बार्स होंगे वो आपको मिल जाएंगे क्लिप ऑन के, जो कि भाई गाड़ी जो है बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव राइडिंग पोजीशन के साथ आने वाली है। और इसका भाई जो इंजन है वहाँ पे भी आपको बहुत बड़े changes मिलने वाले हैं। इसका भाई जो होगा इंजन वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। और भाई उसमें अब आपको 5 नहीं 6 गियर मिलने वाले हैं।
जिससे कि भाई इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको 130 के आसपास तक का मिल जाएगी। और भाई जो 150 है ये अभी आपको मिल जाती है एयर कूल्ड इंजन के साथ, लेकिन भाई बाद में आपको ये लिक्विड कूल के साथ मिल जाएगी भाई, जिससे कि आप इस गाड़ी को ईजिली भाई मेंटेन कर पाओगे। टॉप स्पीड भाई आपको जो है प्रॉब्लम कम होगी हीटिंग की। तो भाई bajaj इंजन भी बिल्कुल ही चेंज करेगा और इसकी भाई जो होगी परफॉर्मेंस और भाई जो होगा पावर फिगर वो भी भाई आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा अभी के कंपैरिजन में। तो भाई आप लोग चाहो तो आने वाली नई Bajaj Pulsar 150 का वेट कर सकते हो। और भाई bajaj जो है इस गाड़ी को लॉन्च करेगा 2022 के लास्ट में। तो भाई आप लोग चाहो तो वेट करो, वरना भाई वेट मत करो। और इसका भाई जो होगा भाई प्राइस वो आपको लगभग मिल जाएगा एक लाख पच्चीस हजार से लेके एक लाख तीस हजार रुपए के आस पास तक भाई ये गाड़ी आपको एक्स शोरूम मिल जाएगी। और भाई जो pulsar है 150 बाई ट्विन डिस्क ये अभी आपको मिल जाती है एक लाख दस हजार रुपए की, लेकिन भाई अब आपको मिल जाएगी एक लाख पच्चीस से लेके एक लाख तीस हजार के आसपास भाई आपको ये गाड़ी एक्स शोरूम मिल जाएगी। तो भाई गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा महंगी तो हो रही है, लेकिन भाई बीट करेगी यामाहा की एम टी फिफ्टीन को भाई, जो कि बहुत बड़ी बात होने वाली है। तो भाई आप लोग चाहो तो वेट कर लो। और भाई जो वीडियो है इसे कर दो लाइक, और भाई जो है मेरा चैनल इसे कर लो सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय। मिलते हैं किसी और अमेजिंग से वीडियो में।